संभागीय परिवहन विभाग में प्रतिदिन 100 ड्राइविंग लाइसेंस के आवेदन आ रहे हैं, जिसमें से रोज 80 आवेदन का डाटा फीड किया जाता है। हर माह करीब 25 लाइसेंस लंबित होना सामने आ रहा है।
संभागीय परिवहन विभाग में प्रतिदिन 100 ड्राइविंग लाइसेंस के आवेदन आ रहे हैं, जिसमें से 80 आवेदन का डाटा फीड किया जाता है। पिछले तीन माह के रिकॉर्ड में हर माह करीब 25 लाइसेंस लंबित होना सामने आ रहा है। जनवरी माह में चार हज़ार पाँच सौ सैंतीस लाइसेंस में से 20, फरवरी माह में तीन हज़ार तीन सौ पिचहत्तर में से 25 और मार्च माह में 2000 लाइसेंस में से 20 लाइसेंस लंबित दर्शाए गए हैं। इसके पीछे का कारण कागजों की कमी और टेस्ट में फेल होना बताया गया है। आरटीओ कार्यालय में ड्राइविंग लाइसेंस की स्क्रूटनी और कागज जांच के लिए स्मार्ट चिप के पांच कर्मचारी तैनात हैं, लेकिन कंपनी के नाम पर कई बाहरी युवक भी काम करने में लगे हुए हैं। इनकी रोक को लेकर कोई कदम नहीं उठाया जाता है। इस वजह से बाहरी लोगों का जमघट कार्यालय के अंदर लगा हुआ है। स्मार्ट चिप कंपनी के कर्मचारियों से पूछताछ की गई तो सामने आया कि प्रतिदिन लाइसेंस के लिए सौ आवेदन आते हैं, जिसमें से 80 आवेदन का डाटा फीड किया जाता है। सर्वर डाउन होने के चलते परेशानी होती है। SEA NEWS के लिए संदीप शर्मा की रिपोर्ट।
Agra के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल SEA NEWS के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।